तो व्रैंग्स अबसे पहले आपको हम सुनाते हैं इस बाइक का इकजाॉस नोड है वह हमारे इस पprendhर सबसे पहले आपको अग्साॉस्ट नोट सुनाते हैं कि यह अब सुन पार होंगे इस बाइक का इक्साॉस्ट नोट आपको उनाते हैं इसका इंजन साउंड आधि आधि अग्साइब देख सकते हैं हमारे सामने में प्रेजेंट हो लिए हमेरो के सप्लेंडर प्लाउस 2.0 का मोस्तरी इमांडी इस छाने च्ट बैक्स चैन्ट फैसंड however includes रवायंड tut ठीप द में हमारे तक प्रेविलकुली अपडेट के साथ एप और लैए को यहां प्रेंट प्रेजेंट जिसे की ही डाम दिया है 2.0 तो फाइनली 2.0 में यहां पर आपको सभी जो प्रीमियम प्रोडक्स है वो देखने को मिलेगा और यहां पर एक और प्रीमियम प्रोडक्ट एड़ हो चुका है हिरो के लिस्ट में जो की है 2.0 Fστεck tittar करेंज करेंगी काफी सब्सक्राइब यहां पर काफी ही के साथ कंपनी लॉंच कर दिया सबर अपनी के सकते हैंगे करेंगे काफी अच्छी आप पर आपको light की quality है वो मिल जाती है इसका जो throw है वो भी यहां पर आपको अच्छा देखने को मिलता है night के time पर अगर आप बात करते हैं friends इसके यहां पर complete front look की तो यह पूरा changed है यहां पर आपको splendor plus का जो badging है वो मिलेगा red और यहां पर silver और फ्रेंट्स ब्लैक तीन कलर्स का यूस किया गया red में stripe है जिससे की काफी sporty look मिलता है इस bike को अगर आप इसके friends tires को भी देखते हैं तो वह भी friends आपको company MRF का provide कर रही है 80 by 100 का tire है जो की 18 inches के alloy wheels पे mount है यहां पर friends आपको टेलिस्कोपी folks मिलता है all black में company यहां पर alloy wheels आपको provide करती है all black में अगर आप friends इस site से देखते हैं तो company यहां पर reflectors आपको provide करती है जो कि night में इसकी visibility को बढ़ाती है और यहां पर friends अगर आप इसके tank पर focus करते हैं तो सबसे पहले तो friends आपको tank पर यहां पर दिखेगा hero का logo जो की 3D में है और just friends उसके नीचे अगर आप यहां पर आते हैं त इसे की site आपको काफी premium यहां पर फील होगा साथ के साथ company यहां पर आपको mobile charging भी जो है वो provide करती है जो कि आप देख सकते हैं USB A port यहां पर company आपको दे रही है यह आप देख पा रहे होंगे बाकी यहां पर friends switches जो है वो अप्ग्रेड हो गया है पास के यहां switch आपको मिल जा आपको मिलता है यहां पर फोकस करते हैं तो इसमें आपको Bluetooth connectivity मिल जाता है friends आप यहां पर call and miss call alerts वगर आपको मिल जाएगा सभी दिख जाता है battery यहां पर friends आपको दिखाएगा अपने phone का इस साइड में है engine malfunction indicator यहां पर neutral indicator यह इसका low fuel indicator और यहां पर modes का button मिलता है जिससे कि friends आप यहां पर modes को अपना मतलब change कर पाएंगे सबसे पहले तो आपको यहां पर friends मिल जाता है trip A उसके बाद मिलता है trip B और यहां पर friends आपको ohdometer मिलता है और यह average भी so करता है कि अगर app to trip A को राइड कर रहे है तो आपको क्या average मिल रहा है trip B में अपको के आवरेज मिल रहा है तो आप दोनों आवरेज को कंपेर भी कर सकते हैं बाकि यहां पर अगर आप इसके टैंक की बिल्ड क्वालिटी को देखते हैं तो वह काफी अच्छी मिलती है फुल मेटल में टैंक है और यह E20 पेट्रोल को भी सपोर्ट करता है अगर हम बात करते हैं इसके यहां पे complete side look की तो एक बार हम बैट के आपको जो इसका looks है वह दिखाते हैं ताकि आप यहां पर अच्छे से idea लगा पाएं कि बाइक बैटने के बाद यहां पर कैसी लगती है तो अभी आप देख पा रहा होंगा मेरी जो हाईड है वह 5-5 इंच के अप्रॉक्स में आप इसली इस बाइक को manage कर पाएंगे रहा बात बैटने के बाद looks का तो आप देख सकते हैं हम इसली इस बाइक को आगे पीछे भी कर पा रहे हैं किसी भी तरह का यहां में कोई problem जो है वोल नहीं फील हो रहा है काफी light weighted बाइक है यह और अगर हम बात करते हैं इस बाइक स स्टाइल के उपर depend करेगा कि केसे साब साब राइड कर रहे हैं बाइक को आपने कितना maintain रखा है अब हम बात करते हैं इसके सीट की तो सीट का जो लेंथ है वो काफी अच्छा है डूल टोन में आपको सीट मिल जाता है और अगर आप देखते हैं तो दो लोगों के लिए य आपको मिल जाता है reflectors company आप रवाइड करती है यह है इसका यहां पर carrier जो कि आपको कुछ इस टाइप कर यहां मिल जाता है जिसमें कि आप लगेज वगरा यहां ले जा सकते हैं साथ के साथ इस साइड में आपको मिलता है new design यहां पर फ्रेंड smuffler जो कि यहां पर exhaust smuffler रेय आपको इसका प्रेंड पहले से जाधा अप्रेंड इसके जो पैटरन सगर आप देखते हैं तो यह काफी अच्छा आपको ग्रिप प्रोवाइड करेगा जिससे कि टायर स्कीट होने का जो चांसे वह कम हो जाता है tubeless की आपको बैजिंग मिल जाती है और इसका टायर प्रोवाइड किया है आप इसकी ग्राफिक्स को नस्लीक से देख सकते हैं रहाबाद इंजन का तो इंजन में हैं पर कोई भी चेंज नहीं है सेम आपको 97 CC का कंपनी इंजन प्रोवाइड करती है जो कि यहां पर सेम पावर पर यूस करता है प्रोग्राम डेफाई की बैज जारखंड से हैं कोई भी हीरो का अगर आपको प्रोडक्त लेना है तो आप शोरूम जरूर से विजट कर ले सबसे पहले तो आपको फ्रेंट्स यहां पर जितना भी प्रीमियम प्रोडक्स है वह आपको मिल जाएगा और साथ के साथ सबसे पहले स्टॉक्स आपको देखने अगर हम बात करते हैं इसके प्राइजिंग की तो यह भी लगबग ओन रोड आपको देखने को मिल जाएगी 98,500 रुपीज के अप्रोक्स में जिसमें कि यहां पर आपको सारी असेसरीज भी मिलेगी बाइक के साथ में जैसे सीट कवर हो गया अपना जितना भी यहां पर फ स्प्लेंडर का ब्लैक कलर के ऊपर एक डीटेल वीडियो मैं होप करता हूँ आपकी सभी डाउट्स हम क्लेयर कर पाएंगे जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगर आप फ्रेंड्स इंट्रेस्टेड हैं बाइक को लेने के लिए तो शोरूम का कॉन्टैक् इसक्रिप्शन में प्रोवाइट कर देंगे बस आप कॉल करके अपनी बाइक को जो है वो बुक करवा सकते हैं